Hello everyone, this is Ankit, welcome back to our channel. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आपका नेवी का 30 अगस्त का स्टेज टू का रिव्यू। 28 अगस्त और 29 अगस्त का आपने रिव्यू अगर देखा तो क्या समझा? आप ये समझे उस रिव्यू से कि अगर इस बार अगर नेवी का स्टेज टू आपको निकालना है तो आपकी रनिंग निकलनी ही चाहिए। रनिंग अगर निकाल लिया तो फिर आगे कोई भी समस्या आपको नहीं आएगी, क्योंकि पहली चीज़ तो जितनी रिपोर्टिंग है उसमें भी 20 से 25 परसेंट कैंडिडेट एब्सेंट हो रहे हैं। डेढ़ सौ की रिपोर्टिंग है, 110 पहुंच रहे हैं, तो 40 तो यही कम हो गए। अब 110 में से 50 परसेंट कैंडिडेट पर रनिंग में आउट हो गया, अब बचे 55। तो अब 55 में अब ज़्यादा नहीं आउट किया जा रहा है क्योंकि उनको भी तो वैकेंसी फिल करनी है, तो फिर Squats में, पुशअप में नहीं बाहर किया जा रहा है। रिटर्न जैसा सोच रहे हैं, जैसे पेपर मैंने आपको करवाए हैं, सेम एज इट इज़ आ रहे हैं नेवी के पेपर, बिल्कुल वैसे ही, जितना लेवल दिया उससे हल्का ही आपको मिल रहा है। पहले ही आपको समझाया है कि स्टेज टू का जो एग्ज़ाम है आपको हल्का ही मिलेगा। अच्छा, इसके बाद आपका Medical हो रहा है। Medical में जो लोग फिट हैं फिट, जिन लोगों की थोड़ी बहुत समस्या है उनको री Medical के लिए रिफ़र किया गया। इक्कीस दिन का समय है, मिलिट्री हॉस्पिटल्स में आप जाइए, अपना जो Medical है वो सही कराइए, है ना। तो इतना तो आप समझ गए हैं। अब वही चीज़ें मैं बार बार बताऊंगा, कोई फ़ायदा नहीं है। तो इस वीडियो में आपको कुछ क्वेश्चंस प्रोवाइड कर रहा हूँ जो आपके काम आएंगे, हेल्प करेंगे। बाकी एक दो सेंटर का रिव्यू भी बता देता हूँ आज कैसा क्या हुआ। कमेंट बॉक्स में आप लोग thank you लिखा करते हो, मुझे मुझे thank you मत लिखा करिए, इन कैंडिडेट्स को thank you लिखा करिए, क्योंकि इनकी वजह से ही आप डिटेल में चीज़ें जान पाते हो। भाई इसका Selection हो गया मतलब इसका सारी चीज़ें हो गई, इसको क्या ज़रूरत है कि आपके लिए ये रिव्यू लिखे। लेकिन अगर टाइम निकाल के आपको रिव्यू दे रहा है तो thank you इसे बोला करिए, ठीक है। चलिए हम आपको रिव्यू बताते हैं। सुबह छः बजे से कोलकाता में रिपोर्टिंग था, 150 में से 108 बंदे प्रेजेंट थे। तो कोलकाता के ये रिव्यू है, 150 में से 108 प्रेजेंट थे, मतलब 42 जो कैंडिडेट थे वो आपके एब्सेंट थे। पीएफटी होने में साढ़े दस से ग्यारह बज गया। हमारे ग्रुप में 30 बंदे का रनिंग था, उसमें 21 लोग पास किया, 30 में से 21 पास किया, ठीक है। आगे देखिए, उसके एक घंटे रेस्ट होने के बाद 12 से 1 एग्ज़ाम देने के लिए ले गए थे, तो 12 से 1 एग्ज़ाम हुआ। अच्छा, छः बजे रिपोर्टिंग हुई, साढ़े दस बजे के बाद पीएफटी हुआ, मतलब चार घंटे क्या हुआ, चार घंटे आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ। तो डॉक्यूमेंट आपके सबके सही होने चाहिए, क्योंकि वहाँ फिर आपकी कोई सुनेगा नहीं। डॉक्यूमेंट आप सही लेके जाइएगा। अगर आपने अपलोड करते वक्त गलत भी अपलोड कर दिया और आपके पास अभी सही है तो ले जाइए, चेक होंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। क्वेश्चंस आपके टेस्ट सीरीज का ही था जी के एंड साइंस, तो हमने आपको एसएसआर की बीस टेस्ट प्रोवाइड किए थे, उसी से आपको जी के साइंस मिल रहा है। और हमने जो आपको पढ़ाया था यूट्यूब पे वही से आया था। यूट्यूब पे पढ़ाया है, टेलीग्राम पे पढ़ाया है, और ये जो टेस्ट आपके लिए बनाए थे, पहली बार नेवी के लिए बीस टेस्ट हमने तैयार किए थे, एसएसआर के लिए, एमआर के लिए, पूरा एक्सपीरियंस लगा दिया था इन टेस्ट में। डेली हर वीडियो में चिल्ला चिल्ला कहता था कि हमारे जो टेस्ट हैं दो सौ उनतालीस रुपये के हैं, इनको परचेज़ करो और इन टेस्ट को लगाओ, जैसा नेवी पूछता है डिट्टो सेम टू सेम लगभग अस्सी से नब्बे परसेंट जो पेपर है वो वैसा ही बनाया है। तो हमने जो लेवल रखा था इससे कम लेवल ही आपका नेवी में पूछा जा रहा है, तो हमने आपकी तैयारी में कोई कमी नहीं छोड़ी है। जीके में वही आपकी करेंसी कैपिटल से था जो हमने आपको कैपिटल एंड करेंसी करवाया था। फिक्स है, हर शिफ्ट में कैपिटल एंड करेंसी एक एक आ रही है, ये नहीं छूटना चाहिए। दो से तीन, तीन तीन फुल फॉर्म आ रहे हैं तो वो नहीं छूटना चाहिए। दो नंबर ये फुल फॉर्म, तीन दो पाँच डांस एक छः नंबर, तो ये सारे आपके छूटने नहीं चाहिए। मैंने बोला कि चलो कुछ क्वेश्चन बताओ जीके के, क्योंकि क्वेश्चन इनको याद नहीं रहते, जबकि आसान पूछा जा रहा है तो याद होना चाहिए। तो उन्होंने एक क्वेश्चन बताया कि बुल्गारिया का कैपिटल पूछा गया था। देखिए बुल्गारिया रिपीट हुआ है, अभी स्टेज वन में पूछा गया था या फिर लास्ट बैच में पूछा गया था, एग्जैक्टली याद नहीं है। तो बुल्गारिया की जो कैपिटल है वो आपकी सोफिया होती है। सोफिया बुल्गारिया का लार्जेस्ट सिटी है और यही यहाँ की आपकी कैपिटल है। अच्छा, इसकी करेंसी भी पूछी जा सकती है, बुल्गारियाई लेव यहाँ की ये करेंसी होती है। आगे क्वेश्चन पूछा गया कि कथक कहाँ का डांस था। कथक डांस है ये आपका उत्तर प्रदेश का, यूपी का डांस है। अच्छा, यूपी का कौन सा डांस है कथक? यूपी का क्लासिकल डांस है, शास्त्रीय नृत्य है कथक, इसीलिए ये पूछा जाता है। यूपी के कुछ फोक डांस हैं, तो फोक डांस उनको याद रखिए, मैं बोल देता हूँ। नौटंकी, रासलीला, रामलीला, कजरी, झोरा, चपेली, जैता, ये सारे आपके यूपी के फोक डांस हैं, लोक नृत्य हैं। तो शास्त्रीय नृत्य आपका यूपी का कथक है जो पूछा गया था। ठीक है, यही सब पूछा गया था और ज़्यादा याद नहीं आ रहा है। चलो याद नहीं आ रहा फिर भी इन्होंने एक लिख दिया कि मालदीव्स का करेंसी पूछा गया था। मालदीव्स का जो कैपिटल होता है वो होता है माले और करेंसी होती है रुफिया, F F Y double A, रुफिया होता है यहाँ की करेंसी। तो ये या तो करेंसी पूछी गई है या कैपिटल, जो भी पूछा गया इन्होंने करेंसी बताया है। बाकी मैथ थोड़ा सा हार्ड था और फिजिक्स न्यूमेरिकल से ज़्यादा आ रहा है। देखिए अगर इंग्लिश और जीके आपको बहुत ईजी मिल रही है तो फिर मैथ और फिजिक्स अगर टफ भी है तो कोई दिक्कत नहीं है। फिजिक्स में न्यूमेरिकल आता ही है, लगभग बारह से पंद्रह क्वेश्चन तो न्यूमेरिकल आपका आ रहा है। एग्ज़ाम के तुरंत बाद इनका Medical के लिए लेके गया और पाँच बजे तक Medical चला, इसके बाद छुट्टी हो गई। ये एक गर्ल कैंडिडेट का रिव्यू है, हो गया। Hello good evening sir, navy SSR से सेकेंड एग्ज़ाम में मस्त हुआ, बिल्कुल आपका पढ़ाया हुआ था। पिछले दो दिन में ज़्यादा तारीफ़ें नहीं मिली, लेकिन आज थोड़ा तारीफ़ मिल रही है। बाकी मुझे पता है कि जो मैंने पढ़ाया है वही आया है, क्योंकि मैं on the topic to the topic पढ़ाता हूँ, जो चीज़ें पूछी जाती हैं। देखिए एक कथक डांस इन्होंने बताया, जो ऊपर मैंने आपको बता दिया। इन्होंने तीन फुल फॉर्म बता दिए, ये बहुत अच्छा काम किया। यूएसबी फुल फॉर्म पढ़ाई गई है आपको, नहीं भी पढ़ाई गई तो भी आपको आनी चाहिए भाई। यूनिवर्सल सीरियल बस, ये होती है यूएसबी का फुल फॉर्म। नेपा पूछा गया था, नेपा का फुल फॉर्म होता है national environment, national environment P से होता है पॉलिसी, ए से एक्ट, नेपा। आईएसपी का फुल फॉर्म पूछा गया था, शायद कंप्यूटर के क्षेत्र में ही पूछा गया होगा, क्योंकि कंप्यूटर से एक फुल फॉर्म आता है। एक ऊपर यूएसबी हो गया, एक ही हो गया इंटरनेट, और एस से हो गया आपका सर्विस, पी से प्रोवाइडर, तो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, ये आईएसपी का फुल फॉर्म। तो ये तीन फुल फॉर्म पूछे गए थे। अब देख लो ये तीन नंबर हैं फ्री के कि नहीं है। तीन नंबर ये, एक एक कैपिटल का, एक करेंसी का, एक डांस का, छः नंबर तो जीके में ऐसे ही मिल गए, ठीक है। सीरीज से एक क्वेश्चन इन्होंने बताया कि ये क्वेश्चन था। मालदीव्स की कैपिटल बताई, ऑलरेडी ऊपर बता दे। हाँ, एक ये देखिए नया क्वेश्चन मिला कि म्यांमार की लैंग्वेज पूछी गई थी। म्यांमार से रिलेटेड क्वेश्चन पढ़ाए गए हैं आपको। ये पढ़ाया गया होगा कि म्यांमार का पुराना नाम क्या है, बर्मा है। तो बर्मा के पुराना नाम की जगह पे इन्होंने लैंग्वेज पूछ ली, और यहाँ की जो लैंग्वेज है वो है बर्मीज़ इंग्लिश में, और हिंदी में बर्मी कहते हैं, इंग्लिश में बर्मीज़ कहते हैं और इंग्लिश में हिंदी में बर्मी पढ़ा जाता है, ठीक है। तो ये यहाँ की लैंग्वेज है। आर्य समाज से रिलेटेड एक क्वेश्चन था, और बाकी बस याद नहीं है, ठीक है। तो ये था आपका 30 August का रिव्यू। अब कल का रिव्यू 20-22 मिनट का था, फिर भी कुछ क्वेश्चन छूट गए थे। तो एक बंदे ने ऑलमोस्ट 10 क्वेश्चन के आसपास जीके के याद कर लिए थे, तो ये मैं आपको जल्दी से करवा देता हूँ। Currency of South Korea Seoul खुद ही बता दिया भाई ने। अजंता केव्स महाराष्ट्र में है। ग्रीस की करेंसी पूछी गई थी, ये 29 August का है। बिट का लॉग फॉर्म, अच्छा बिट का फुल फॉर्म पूछा गया था, बाइनरी डिजिट होता है। देखिए बिट से कहीं भी नहीं लग रहा है बाइनरी डिजिट है ना, इसीलिए पूछ लिया जाता है, याद रखना। इस ट्रैक का फुल फॉर्म पूछा गया था, क्या होता है, ISRO telemetry tracking and command network. S F T P का full form secure file transfer protocol. एक दो तीन फुल फॉर्म, एक दो पाँच नंबर ये आपके फिक्स हैं, किसी के भी छूटने नहीं चाहिए। एक करेंसी, एक एक कैपिटल और तीन फुल फॉर्म पूछे जा रहे हैं। बाकी एक ये क्वेश्चन था आपका, जीके में वो भी आती है, पाँच से सात क्वेश्चन रीजनिंग, तो ये एक रीजनिंग का क्वेश्चन। कुडियट्टम डांस था जो कि केरल का है। तुलिप नेशनल पार्क जो कि जम्मू कश्मीर का है। बाकी एक डायग्राम से रिलेटेड कोई क्वेश्चन था। तो ये नौ क्वेश्चन थे जो कि जीके में भाई याद करके आए थे उनतीस August का, जो कि मैंने आपको बता दिया। ठीक है, बस यही वीडियो थी, यही रिव्यू है, इतना ही मिला है और इतना इनफ है। इससे ज़्यादा अब मुझे आपको रिव्यू डिटेल में बताने की ज़रूरत नहीं है। पहले दिन और दूसरे दिन मैंने आपको डिटेल में समझा दिया ये चीज़ें, यही रहेंगी। बाकी टेलीग्राम पे जितने भी स्क्रीनशॉट्स हैं मैं भेजता रहूँगा। हो सकेगा मैं वीडियो कम बनाऊँगा क्योंकि अब हम एयरफोर्स की तैयारी स्टार्ट कर रहे हैं।